Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम शुरू करेंगे अपने अकाउंटिंग का एक और नया चैप्टर जिसका नाम है Accounting for Share Capital. जब भी बात आती है Share Capital तो हमारे दिमाग में हमेशा सबसे पहले आता है कंपनी, क्योंकि Share Capital जो है वो कंपनी की होती है। तो यहाँ पर हम अपने इस चैप्टर के अंदर Share Capital की अकाउंटिंग सीखने जा रहे हैं, यानी कंपनीज के बारे में हमें इस चैप्टर के अंदर बात करनी है। इस चैप्टर को शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं, ये चैप्टर आपका one of the most important chapter में से आता है, क्योंकि इसमें से एग्जाम में दो क्वेश्चन आते हैं, एक बड़ा प्रैक्टिकल क्वेश्चन आता है और एक थ्योरी क्वेश्चन आता है। कई बार जो है दो थ्योरी क्वेश्चन भी आ सकते हैं और एक प्रैक्टिकल तो आता ही आता है बड़ा वाला। तो इसीलिए ये चैप्टर आपका one of the most important chapter बन जाता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। मैं आपको थोड़ा बहुत स्टार्टिंग में थ्योरी करवाऊंगा और उसके बाद हम प्रैक्टिकल पोर्शन के ऊपर चलेंगे। थ्योरी मैं सिर्फ इसीलिए करवा रहा हूं ताकि आपका प्रैक्टिकल क्वेश्चंस के लिए बेस बन जाए। बाकी ज्यादा थ्योरेटिकल पोर्शन पे हम अभी ध्यान नहीं देंगे। इस चैप्टर की थ्योरी के ऊपर मैं आपके लिए अलग से वीडियो लेकर आऊंगा जिसके अंदर हम सारा थ्योरी पोर्शन कवर करेंगे। तो फटाफट इस चैप्टर को शुरू करते हैं। चैप्टर शुरू करने से पहले आप फटाफट एक बार पहले चैनल को Subscribe कर दो, बेल आइकन प्रेस कर दो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिलेगा, उसको जाके ज्वाइन कर लो। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को Like भी करना और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करना। तो शुरू करते हैं हमारा Accounting for Share Capital का चैप्टर। कई बुक्स के अंदर आपको Accounting for Share Capital की जगह इस चैप्टर का नाम Issue of Share Capital भी देखने को मिल सकता है। तो वो कोई अलग नहीं है, एक ही बात है। अभी आपको आगे जाके सारी बातें समझ में आ जाएंगी कि दोनों का मतलब सेम ही होता है। तो अगर मैं शुरू करूं इस चैप्टर को तो सबसे पहले हम बात करते हैं फॉर्म्स ऑफ बिजनेस की। तो अगर फॉर्म्स ऑफ बिजनेस की बात करें तो यहाँ पर हमारे तीन तरीके की बिजनेस की फॉर्म्स आ गई। सबसे पहला हो गया हमारा सोल प्रोप्राइटरशिप, यानी हमारा सबसे छोटा बिजनेस। उसके बाद आता है हमारा पार्टनरशिप, थोड़ा बड़ा business as compare to sole proprietorship, थोड़ा बड़ा बिजनेस हो जाता है पार्टनरशिप के अंदर। उसके बाद आता है हमारा तीसरे नंबर पर कंपनी, जो कि है सबसे बड़ा बिजनेस। कंपनी हमारा सबसे बड़ा बिजनेस है। अगर मैं आपसे बोलूं कि क्या आप इंडिया की कोई कंपनी का नाम जानते हो तो आप बता सकते हो। इंडिया के अंदर कई सारी बड़ी बड़ी कंपनीज है, रिलायंस है, टाटा है, एयरटेल है, जियो है, कई सारी बड़ी बड़ी कंपनीज है इंडिया के अंदर। तो यहाँ पर हम इन्हीं कंपनीज की Share Capital की अकाउंटिंग की बात करने वाले हैं कि आखिर कंपनीज किस तरीके से अपने Share Capital की अकाउंटिंग करती है। अभी तो आपको शेयर का मतलब भी नहीं पता, तो उसके बारे में भी डिस्कस होगा। पहले यहाँ पर देख लेते हैं। अगर मैं बात करूँ सोल प्रोप्राइटरशिप की, तो सोल प्रोप्राइटरशिप का मतलब हो गया कि आपका एक छोटा सा बिजनेस है, यहाँ पर ये एक अकेला पर्सन है, एक सिंगल ओनर है, एक अकेला ओनर है अपने इस शॉप का। इसने एक छोटी सी दुकान खोली है जिसका ये अकेला मालिक है। तो सोल प्रोप्राइटरशिप के अंदर एक सिंगल ओनर होता है जो कि अपना छोटा सा बिजनेस कर रहा होता है। अब क्योंकि ये अकेला ओनर है इसीलिए इस बिजनेस के अंदर कैपिटल भी कम होती है। अकेला आदमी बिजनेस के अंदर कितनी कैपिटल इन्वेस्ट कर लेगा, ज्यादा तो नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए सोल प्रोप्राइटरशिप के अंदर साइज ऑफ बिजनेस भी स्मॉल होता है और साइज ऑफ कैपिटल भी स्मॉल होती है। वहीं अगर मैं बात करूं पार्टनरशिप की, तो ये हो गया हमारा थोड़ा बड़ा साइज का बिजनेस। यहाँ पर जो ओनर होते हैं वो दो या दो से ज्यादा होते हैं। अगर आप दो चार लोग मिलके साथ में कोई बिजनेस शुरू करते हो तो उसको बोलते हैं हम पार्टनरशिप का बिजनेस, कि आप सब लोग इस बिजनेस के मालिक हो जो कि पार्टनरशिप में काम कर रहे हो। तो पार्टनरशिप के अंदर दो या दो से ज्यादा बिजनेस के मालिक होते हैं जो कि मिलकर बिजनेस करते हैं। अब यहाँ पर बिजनेस के ओनर ज्यादा हो गए तो इसका मतलब है कि कैपिटल लगाने वाले लोग भी ज्यादा हो गए। तो अगर बिजनेस को कैपिटल ज्यादा मिलेगी तो बिजनेस का साइज तो ऑटोमेटिकली इंक्रीज करेगा। तो पार्टनरशिप के अंदर बिजनेस का साइज बड़ा होता है as compare to sole proprietorship. यहाँ पर थोड़े बड़े साइज का बिजनेस हो जाता है क्योंकि यहाँ पर कैपिटल लगाने वाले लोग ज्यादा है। वहीं अगर मैं बात करूं थोड़े और बड़े बिजनेस की तो वो आ जाता है हमारा कंपनी। कंपनी हमारा सबसे बड़ा फॉर्म ऑफ बिजनेस है। इसके अंदर जो ओनर्स होते हैं वो अनलिमिटेड होते हैं, यानी एक तरीके से मैं कह सकता हूं कि यहाँ पर ओनर्स के ऊपर कोई लिमिट नहीं है, जितने मर्जी चाहे उतने ओनर्स हो सकते हैं। हो सकता है 10 लाख ओनर हो, 15 लाख ओनर हो, 20 लाख ओनर हो। कंपनी के अंदर जो नंबर ऑफ ओनर्स होते हैं उसके ऊपर कोई लिमिट नहीं होती। तो जब कंपनी के ओनर्स ज्यादा हैं तो इसका मतलब है कि कंपनी की कैपिटल भी ज्यादा होगी, और अगर कंपनी को कैपिटल ज्यादा मिलेगी तो इसका मतलब है कि कंपनी के पास बहुत सारा पैसा होगा। तो कंपनी का साइज ऑफ बिजनेस तो ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो गया, बहुत बड़े साइज ऑफ बिजनेस होता है कंपनी का। अब यहाँ पर ये ओनर्स कौन होते हैं, किस तरीके से ये लोग कंपनी को पैसा देते हैं, उसी के बारे में हमारा ये पूरा का पूरा चैप्टर है। इसके अंदर हमें इन्हीं सब बातों के ऊपर डिस्कशन करना है। तो धीरे धीरे देखेंगे कि आखिर किस तरीके से कंपनी काम करती है, कंपनी किस तरीके से पब्लिक से पैसा लेती है, तो सारी बातों को समझेंगे। तो यहाँ तक की बात आपको क्लियर हो गई। अब आगे बढ़े तो अब बात करते हैं लाइबिलिटी की। तो देखो सोल प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप के अंदर ओनर्स की लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है, जबकि वहीं कंपनी के केस में ओनर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड होती है। तो अब ये क्या चक्कर है, तो अभी देखते हैं इसको। उससे पहले आप यहाँ पर कंपनी के फीचर्स देख लो, कंपनी के कुछ फीचर्स बता रखे हैं, एक बार उसको समझ लेते हैं। तो अगर हम कंपनी के फीचर्स की बात करें तो सबसे पहला फीचर जो होता है वो यहाँ पर हमारा सी पॉइंट है, इसको आप देखो। कंपनी के ओनर्स को बोलते हैं हम मेंबर्स और शेयर होल्डर्स। अभी देखो आपने देखा था ऊपर सोल प्रोप्राइटरशिप के ओनर को क्या बोलेंगे, इसको तो ओनर ही बोलेंगे। लेकिन अगर मैं बात करूं पार्टनरशिप की तो यहाँ पर बिजनेस के ओनर्स को क्या बोलते हैं, पार्टनर्स। उसी तरीके से जो कंपनी के ओनर्स होते हैं उनको हम मेंबर्स या फिर शेयर होल्डर के नाम से जानते हैं। अब ये शेयर होल्डर का क्या मतलब है कि जिस पर्सन के पास कंपनी के शेयर हैं वो कंपनी का शेयर होल्डर कहलाता है। अब ये शेयर्स क्या होते हैं पहले इसी को समझ लेते हैं। अब देखो यहाँ पर ये चार दोस्त हैं, ये चारों दोस्त जो हैं अपनी अपनी कार खरीदना चाहते हैं, लेकिन इन चारों के पास पैसे नहीं है कार खरीदने के। तो काफी टाइम से ये कोशिश कर रहे हैं कि ये पैसा इकट्ठा करके कार खरीद पाए, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा। तो एक दिन ये लोग आपस में मिलते हैं और डिसाइड करते हैं कि हम चारों कितनी भी कोशिश कर लें लेकिन हम अलग-अलग अपनी अपनी कार नहीं खरीद पा रहे, तो क्यों ना हम एक काम करें कि हम चारों के चारों एक साथ पैसे को इकट्ठा करें, साथ में अपना अपना कंट्रीब्यूशन दें और मिलकर कार खरीदें, और वो कार हम चारों की होगी, जिसको जब जरूरत होगी वो उसको इस्तेमाल कर लेगा। तो यहाँ पर जो कार इनको पसंद आ रही है उस कार का प्राइस है 20 लाख, 20 लाख प्राइस है। ये हमारी कार है जो कि इन चारों ने परचेस करी। अब यहाँ पर ये जो चार लोग हैं इन चारों के नाम है पी क्यू आर एस। पहले वाले का नाम पी है, दूसरे वाले का क्यू है, तीसरे का आर है और चौथे का एस है। यहाँ पर देखो नीचे बता रखा है कि कार लेने के लिए किस पर्सन ने कितना कंट्रीब्यूशन करा। सबसे पहले अगर मैं पी की बात करूं तो पी ने जो है 10 लाख रुपए दिए, जबकि जो क्यू है उसने 5 लाख रुपए दिए, आर ने जो है 3 लाख रुपए दिए और एस ने जो है 2 लाख रुपए दिए। तो यहाँ पर चारों ने ही 20 लाख रुपए में अपना अपना कंट्रीब्यूशन दिया, अपना अपना शेयर दिया। यहाँ पर देखो शेयर वर्ड का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, यहाँ पर सबने अपना अपना शेयर दिया, लेकिन सबका शेयर अलग अलग था, सबका कंट्रीब्यूशन अलग अलग था। किसी ने ज्यादा पैसा दिया तो किसी ने कम पैसा दिया, जिसके पास जितना पैसा था उसने उतना कंट्रीब्यूशन दिया। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं कि जो कार है ये 20 लाख रुपए की इन्होंने परचेज तो कर ली, लेकिन आखिर इस कार का मालिक कौन है, तो आप कहोगे कि जिसने सबसे ज्यादा पैसा दिया वो इस कार का सबसे बड़ा मालिक होगा, उसके बाद जिसने उससे कम पैसा दिया सेकंड नंबर पे वो मालिक होगा, उसके बाद जिसने और कम दिया उसका नंबर तीसरा आएगा, और जिसने सबसे कम दिया उसका नंबर लास्ट आएगा। आप सीधे सीधे ही कहना चाहते हो कि जिसने जितना पैसा लगाया उसके हिसाब से उसकी ओनरशिप डिसाइड होगी। यहाँ पर डिवीजन ऑफ ओनरशिप हो गया, इन चारों के शेयर्स के हिसाब से इनकी ओनरशिप डिवाइड हो रही है। पी ने कार में 10 लाख रुपए लगाया, यानी पूरा का पूरा आधा पैसा लगाया, 50% पैसा पी ने ही लगाया है। तो पी जो है महीने में 15 दिन इस कार को अपने पास रखेगा, क्योंकि पी इसका सबसे बड़ा ओनर है। उसके बाद मैं बात करूं सेकंड नंबर आता है क्यू का। क्यू ने 5 लाख रुपए दिए कार खरीदने के लिए, तो सेकंड नंबर का ओनर हो गया क्यू। क्यू जो है महीने में 7 दिन अब कार अपने पास रखेगा। उसके बाद तीसरा नंबर आ गया आर का। आर ने 3 लाख रुपए दिए, तो आर जो है इस कार को 5 दिन के लिए अपने पास रखेगा। उसके बाद बात करें एस की, एस ने 2 लाख रुपए दिए, तो एस जो है सबसे आखिर में सबसे कम दिन के लिए यानी 3 दिन के लिए कार को अपने पास रखेगा। जिसका जितना शेयर था उसके हिसाब से उसको कार में उतनी ओनरशिप मिली। सबसे बड़ा इस कार का ओनर है पी, उसके बाद आता है क्यू, उसके बाद आता है आर, उसके बाद आता है एस। यानी इनके कंट्रीब्यूशन के हिसाब से जिसने जितना शेयर दिया उसके हिसाब से उसकी उतनी ओनरशिप डिसाइड होगी। तो शेयर का मतलब समझ में आ रहा है? शेयर का मतलब होता है डिवीजन ऑफ ओनरशिप। तो जिसका जितना शेयर उसकी उतनी ओनरशिप। अब इसी एग्जांपल को हम कंपनी में लगा के देखते हैं। यहाँ पर फर्क इतना है कि सिर्फ कार की जगह पर कंपनी आ जाएगी। अब आपको कंपनी की ओनरशिप चाहिए तो आपको कंपनी में पैसा लगाना पड़ेगा। जो कंपनी में जितना पैसा लगाएगा उसकी कंपनी के अंदर उतनी ओनरशिप होगी। जो कम पैसा लगाएगा उसकी कम ओनरशिप होगी, जो ज्यादा पैसा लगाएगा उसकी ज्यादा ओनरशिप होगी। एक बार समझते हैं इस बात को। तो यहाँ पर इस एग्जाम्पल को देखो, यह है हमारी Reliance industry limited. Reliance company बहुत बड़ी है, जिसके मालिक कौन है? अंबानी फैमिली, मुकेश अंबानी। तो रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड के जो शेयर्स हैं, जो नंबर ऑफ शेयर हैं वो कितने हैं? 644.51 करोड़ शेयर्स। ये नंबर ऑफ शेयर्स की बात कर रहा हूँ कि रिलायंस कंपनी के इतने शेयर्स हैं और आज की डेट में एक शेयर का प्राइस है 2753.20। ये आज के शेयर का प्राइस है। तो अगर हम नंबर ऑफ शेयर को मल्टीप्लाई करते हैं शेयर प्राइस से तो हमारे पास रिलायंस की Share Capital आ जाएगी। अगर आपको किसी भी कंपनी की Share Capital निकालनी है तो आप कैसे निकालोगे? मान लो यहाँ पर हमारे पास ये 50 शेयर हैं, एक शेयर है सत्ताईस सौ तिरपन रुपए बीस पैसे का, 50 इंटू सत्ताईस सौ तिरपन रुपए बीस पैसे, तो ये इन 50 शेयर्स की कीमत आ गई कि इन 50 शेयर की आज की मार्केट वैल्यू कितनी है, एक लाख सैंतीस हजार छह सौ साठ रुपए। दोबारा सुनो, मान लो ये एक पर्सन है सोहन, इसके पास रिलायंस के 50 शेयर है और आज का एक शेयर का मार्केट प्राइस चल रहा है सत्ताईस सौ तिरपन रुपए बीस पैसे, तो ये एक शेयर का प्राइस है और सोहन के पास 50 शेयर है। तो अगर मैं पूछूं कि इन 50 शेयर की आज की मार्केट वैल्यू कितनी है तो आप बोलोगे एक लाख सैंतीस हजार छह सौ साठ रुपए। जो ये 50 शेयर्स हैं इसको बोलते हैं हम नंबर ऑफ शेयर्स, और ये जो सत्ताईस सौ तिरपन रुपए बीस पैसे है इसको बोलते हैं हम इशू प्राइस या फिर मार्केट वैल्यू भी बोल सकते हो। तो समझ में आ रहा है आपको? तो इन सारी बातों को एक बार यहाँ से समझते हैं। तो हमारे कार वाले एग्जाम्पल के अंदर कार कितने की थी? 20 लाख की। 20 लाख की कार खरीदी थी चार लोगों ने मिलकर, चार पर्सन ने मिलकर अपना अपना शेयर दिया, अपना अपना कंट्रीब्यूशन दिया और उसके बाद कार परचेज करी। तो यहाँ पर चार लोगों ने इस कार को परचेज करने के लिए पैसा लगाया है, तो इसका मतलब है कि ओनरशिप भी चार लोगों के अंदर डिवाइड होगी। तो यहाँ पर 20 लाख की कार है जिसकी ओनरशिप चार लोगों के अंदर डिवाइड हुई। तो जितने लोग कंट्रीब्यूशन देंगे, जितने लोग अपना शेयर देंगे, या मैं कहूँ जितने लोग पैसा लगाएंगे, उतने लोगों में ओनरशिप डिवाइड होती है। अगर मान लो यहाँ पर चार की जगह पर पांच पर्सन मिलकर एक कार खरीदे तो उस केस में कार की ओनरशिप पांच लोगों में डिवाइड होगी। हाँ, लेकिन एक फायदा हो जाएगा कि अगर पांच लोग आते हैं तो उस केस में हर एक का कंट्रीब्यूशन थोड़ा और कम हो जाएगा। उसी तरीके से अगर मान लो छह लोग आते हैं, छह लोग मिलकर एक कार खरीदते हैं तो उस केस में उनका कंट्रीब्यूशन और भी कम हो जाएगा। तो जितने ज्यादा नंबर ऑफ पर्सन बढ़ते जाते हैं उतना ही कम आपको कंट्रीब्यूशन देना पड़ता है। तो डिवीजन ऑफ ओनरशिप बढ़ेगी तो आपका कंट्रीब्यूशन कम होगा, लेकिन साथ के साथ नंबर ऑफ पर्सन्स भी इंक्रीज होंगे, या मैं कहूँ नंबर ऑफ ओनर्स भी इंक्रीज होंगे। तो समझ में आ रही है आपको बात? अब देखो सेम यही कॉन्सेप्ट लगता है हमारे शेयर्स के केस में। तो शेयर्स को समझने से पहले एक बार रिलायंस की थोड़ी सी हिस्ट्री समझ लेते हैं। तो रिलायंस इंडस्ट्री जो है वो स्टैब्लिश हुई थी 1958 में, जिस टाइम पर रिलायंस का नाम था रिलायंस कमर्शियल कॉर्पोरेशन। उसके बाद 1966 में इस कंपनी ने अपना नाम चेंज कर दिया, रिलायंस कमर्शियल कॉर्पोरेशन से चेंज करके रिलायंस टेक्सटाइल एंड इंजीनियर्स रख दिया। उसके बाद 1973 में दोबारा से इस कंपनी ने अपना नाम चेंज करा और रख दिया रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। और 1973 से लेकर आज तक इसका नाम रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ही है। तो हम इसको आरआईएल के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर जब ये कंपनी बनी 1958 में, तब से लेकर 1977 तक इस कंपनी के जो मालिक थे, यानी जो इस कंपनी के प्रमोटर्स थे जिन्होंने ये कंपनी बनाई, तो अब ये प्रमोटर्स कौन होते हैं? तो जिन्होंने कंपनी को बनाया होता है, जिन्होंने कंपनी को स्टार्ट करा होता है, उनको हम कंपनी का प्रमोटर्स बोलते हैं। तो यहाँ पर रिलायंस को स्टार्ट करा था अंबानी फैमिली ने। तो अंबानी फैमिली जो है रिलायंस कंपनी की प्रमोटर है। उन्होंने जो है इस कंपनी को अपने खुद के पैसों से चलाया। 1977 तक इन्होंने पब्लिक से पैसा नहीं मांगा, अपने खुद के पैसों से ही बिजनेस चलाया। लेकिन 1977 में आरआईएल के प्रमोटर्स को जब पैसों की जरूरत पड़ी और उन्हें लगा कि अब हमें पब्लिक से पैसा लेना चाहिए, तो उस केस में आरआईएल ने जो है सबसे पहली बार 1977 में अपना आईपीओ निकाला। आईपीओ का मतलब क्या होता है? आईपीओ का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफर। जब भी कोई कंपनी पहली बार शेयर लेकर आती है मार्केट के अंदर तो उसको बोलते हैं हम इनिशियल पब्लिक ऑफर। पहली बार ये कंपनी जो है पब्लिक को अपने शेयर्स ऑफर करने जा रही है। और फिर जब दूसरी बार या तीसरी बार या उसके आगे कभी कंपनी शेयर को मार्केट में लेकर आती है तो उसको बोलते हैं हम एफपीओ। एफपीओ का मतलब हो गया फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर। तो एक होता है आईपीओ, एक होता है एफपीओ। तो अब अगर मैं रिलायंस के आईपीओ की बात करूं तो रिलायंस ने सोचा कि हम जो है पब्लिक से 2.82 करोड़ रुपीस लेंगे, यानी पब्लिक को अपनी कंपनी के 2.82 करोड़ रुपीस के शेयर्स बांटेंगे। अब देखो एक बात समझ लो, जब तक आईपीओ नहीं आया था तब तक जो है रिलायंस की 100% ओनरशिप रिलायंस के प्रमोटर्स के पास थी, लेकिन जैसे ही कंपनी ने आईपीओ निकाला वैसे ही जो है रिलायंस की ओनरशिप डिवाइड हो गई। सीधी बात है, अभी हमने ऊपर कार वाले एग्जांपल में देखा कि अगर कार को खरीदने के लिए नंबर ऑफ पर्सन्स बढ़ते जाएंगे तो उस केस में कार की ओनरशिप ज्यादा पर्सन्स में डिवाइड होती जाएगी। अगर मान लो एक अकेला पर्सन यहाँ पे कार को खरीदता तो कार 20 लाख रुपए की होती और उस कार का वो 100% ओनर होता।
लेकिन कार जो है चार लोगों ने मिलकर खरीदी, तो इस केस में इस कार की ओनरशिप चार लोगों के अंदर डिवाइड हो गई। सेम उसी तरीके से यहाँ पर जब तक कंपनी के प्रमोटर्स अकेले दम पर बिजनेस चला रहे थे तब तक कंपनी की 100% ओनरशिप उनके पास थी, लेकिन जैसे ही उन्होंने पब्लिक से पैसा मांगना शुरू करा, पब्लिक से पैसा लेंगे और पब्लिक को अपनी कंपनी की ओनरशिप देंगे, तो वैसे ही जो है इस कंपनी की ओनरशिप डिवाइड हो गई। तो यहाँ पर पहली बार रिलायंस ने अपना आईपीओ निकाला और रिलायंस को 2.82 करोड़ रुपीस की जरूरत थी। 2.82 करोड़ कितना होता है? 2 करोड़ 82 लैक्स। तो अब ये बात थी 1977 की, उस टाइम पे तो इंडिया में लोगों के पास इतना पैसा नहीं था। ये बात रिलायंस को भी पता थी कि अगर हम पब्लिक से इतना पैसा मांगते हैं तो पब्लिक तो इतना पैसा दे नहीं पाएगी। तो यहाँ पर रिलायंस ने बोला कि एक काम करते हैं, हम अपने इस 2.82 करोड़ के छोटे-छोटे टुकड़े कर देते हैं, छोटे-छोटे हिस्से कर देते हैं। तो यहाँ पर रिलायंस इंडस्ट्रीज ने बोला कि हम जो है हर एक पर्सन से 10 रुपए मांगेंगे। 10 रुपए तो कोई भी दे देगा, उस टाइम पर 10 रुपए भी बहुत होते थे, लेकिन 10 रुपए तो फिर भी लोग दे सकते थे। तो रिलायंस ने सोचा कि 2.82 करोड़ रुपए हमें चाहिए, अगर हम हर एक पर्सन से 10 रुपए भी मांगे तो हमें टोटल कितने लोगों से पैसा मांगना पड़ेगा। तो यहाँ पर उन्होंने कैलकुलेट करा कि उन्हें 2.82 मिलियंस लोगों से पैसा मांगना पड़ेगा। 2.82 मिलियंस का मतलब हो गया 28 लाख 20,000, यानी 28 लाख बीस हजार। तो अगर 28 लाख बीस हजार लोग 10-10 रुपए भी देते हैं तो उस केस में कंपनी के पास टोटल 2 करोड़ 82 लाख रुपीस आ जाएंगे। तो यहाँ पर कंपनी ने हर एक पर्सन से 10-10 रुपए मांगे और मार्केट के अंदर अपने 2.82 मिलियन शेयर को इश्यू कर दिया। अब यहाँ पर जो है ऐसा भी हुआ कि किसी पर्सन ने एक ही शेयर खरीदा, किसी ने 10 शेयर भी खरीदे, किसी ने 100 शेयर भी खरीदे, किसी ने 1000 शेयर भी खरीदे, किसी ने 1 लाख 2 लाख शेयर भी खरीदे। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ ये 2.82 मिलियन क्या है, तो ये है हमारा नंबर ऑफ शेयर्स। रिलायंस ने जो है 2.82 मिलियन शेयर्स मार्केट के अंदर इशू करे, एक शेयर का प्राइस था 10 रुपए, इसको बोलते हैं हम फेस वैल्यू। जब भी कोई कंपनी पहली बार शेयर को इशू करती है और जिस प्राइस पर इशू करती है उसको शेयर्स की फेस वैल्यू बोला जाता है। तो 1977 में रिलायंस का एक शेयर 10 रुपए का मिल रहा था, आज उसका क्या प्राइस है आप देख ही सकते हो, सत्ताईस सौ तिरपन रुपए बीस पैसे। तो यहाँ पर अगर आज भी आप गूगल पर सर्च करोगे कि रिलायंस कंपनी के शेयर्स की फेस वैल्यू कितनी है तो आप देखोगे कि 10 रुपए दिखाएगा। तो यहाँ पर 2.82 मिलियन शेयर्स मार्केट के अंदर इशू करे गए, एक शेयर का प्राइस 10 रुपए था, तो रिलायंस के पास 2.82 करोड़ रुपीस का अरेंजमेंट हो गया। तो इस तरीके से जो है कंपनीज मार्केट के अंदर शेयर्स को इशू करती हैं और पब्लिक से पैसा लेती हैं। तो ये हमारा हो गया नंबर ऑफ शेयर्स जिसको हमने मल्टीप्लाई करा फेस वैल्यू से और हमारे पास आ गया 2.82 करोड़, जिसको बोलते हैं हम कंपनी की Share Capital. तो कंपनी की Share Capital कैसे निकलती है? नंबर ऑफ शेयर्स इशूड, जितने शेयर इशू करे गए उसको मल्टीप्लाई करेंगे शेयर की फेस वैल्यू से, तो हमारे पास निकल कर आ जाएगा कंपनी की Share Capital. तो ये हो गई रिलायंस की Share Capital. कब की बात हो रही है? 1977 की। अब अगर मैं बात करूं आज की 2024 की, तो आज जो है रिलायंस के टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हो गए 644.51 करोड़। तो यहाँ पर देखो आज की डेट में कितने ज्यादा लोगों को ओनरशिप डिवाइड हो चुकी है। जैसे जैसे कंपनी के अंदर नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे कंपनी की ओनरशिप ज्यादा हिस्सों में डिवाइड होती जा रही है, क्योंकि कंपनी के अंदर जितने ज्यादा लोग पैसा लगाएंगे उतने ही ज्यादा लोगों में ओनरशिप डिवाइड होगी। तो यहाँ पर आज की अगर मैं बात करूँ तो आज कंपनी के नंबर ऑफ शेयर्स इतने हैं और एक शेयर का प्राइस है सत्ताईस सौ तिरपन रुपए बीस पैसे। तो अगर हम इसको मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास जो आएगा उसको हम बोलते हैं मार्केट कैपिटलाइजेशन। इसको हम मार्केट कैप के नाम से भी जानते हैं। तो ये जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है ये डेली बेसिस पर चेंज होता रहता है। आज शेयर का प्राइस है सत्ताईस सौ तिरपन रुपए बीस पैसे, कल शेयर का प्राइस फिर से चेंज हो जाएगा, परसों फिर से चेंज हो जाएगा। तो जैसे जैसे शेयर का प्राइस चेंज होता जाता है वैसे वैसे मार्केट कैपिटलाइजेशन भी चेंज होता जाता है। लेकिन जो शेयर कैपिटल होती है वो नंबर ऑफ शेयर्स के हिसाब से फिक्स रहती है। 2024 की अगर मैं बात करूं तो 2024 में कंपनी के नंबर ऑफ शेयर्स कितने, 644.51 करोड़। तो ये नंबर ऑफ शेयर्स हैं, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे कंपनी की फेस वैल्यू से। इसको ध्यान से देखो, जब भी हम शेयर कैपिटल निकालते हैं तो शेयर कैपिटल के अंदर हम नंबर ऑफ शेयर्स को हम हमेशा कंपनी के शेयर्स की फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर अगर हमें 2024 में कंपनी की शेयर कैपिटल जाननी है कि कितनी है तो हम क्या करेंगे, कंपनी के नंबर ऑफ शेयर्स को मल्टीप्लाई करेंगे कंपनी के शेयर्स की फेस वैल्यू से, जो कि आज भी दस रुपए ही है और आगे भी ये दस रुपए ही रहेगी, क्योंकि शेयर की फेस वैल्यू थोड़ा ना चेंज होती है। फेस वैल्यू का मतलब ही यही है कि पहली बार जब आईपीओ निकाला गया था तो उस टाइम पर जिस प्राइस पर शेयर इशू करा गया था वो कंपनी के शेयर की फेस वैल्यू बन जाती है। तो आज भी रिलायंस इंडस्ट्रीज के बैलेंस शीट अगर आप देखोगे तो वहां पर आपको देखने को मिलेगा कि कंपनी ने शेयर कैपिटल का कैलकुलेशन अपने शेयर की फेस वैल्यू के ऊपर करा हुआ है। तो समझ में आ रहा है आपको, थोड़ा बहुत शेयर कैपिटल का मतलब क्लियर हुआ? अगर अभी थोड़ा कम भी समझ में आया तो कोई दिक्कत नहीं है। वैसे भी शेयर कैपिटल बहुत सारे टाइप्स की होती है, तो जब हम टाइप्स ऑफ शेयर कैपिटल देखेंगे तो वहां पर आपको शेयर कैपिटल का कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। शेयर कैपिटल के ऊपर तो हमारा पूरा का पूरा चैप्टर है, तो हमें इसी के बारे में बात करनी है। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपको अपने आप समझ में आता जाएगा। तो यहाँ पर हमें क्या समझना है, तो यहाँ पर हमें ये समझना है कि ये जो रिलायंस इंडस्ट्री है इसकी कितनी शेयर होल्डिंग किसके पास है। तो अगर मैं इसकी शेयर होल्डिंग की बात करूं कि ये जो 644.51 करोड़ शेयर्स हैं ये शेयर्स किसके पास हैं, तो यहाँ पर देखो सबसे पहले तो अंबानी फैमिली के पास इस कंपनी के 50.39% शेयर्स है, यानी मोर देन 50%। अगर किसी के पास किसी कंपनी के मोर देन 50% शेयर है तो इसका मतलब है वो उस कंपनी में सबसे ज्यादा कंट्रोल रखता है। अभी हमने कार वाले एग्जांपल में देखा, जिसका शेयर जितना बड़ा होगा उसकी ओनरशिप उतनी ज्यादा होगी। तो यहाँ पर रिलायंस इंडस्ट्री के ऊपर सबसे ज्यादा ओनरशिप किसकी है, अंबानी फैमिली की। तो ये इस कंपनी के मालिक हो गए, या मैं कह सकता हूँ ये इस कंपनी के प्रमोटर हो गए। जो कंपनी बनाता है वो कंपनी का प्रमोटर कहलाता है, जो कंपनी स्टार्ट करता है उसको कंपनी का प्रमोटर बोलते हैं। और बेसिकली कंपनी का मालिक भी वही होता है, उसके पास कंपनी की सबसे ज्यादा शेयर होल्डिंग होती है। सीधी बात है, जो कंपनी बनाएगा वो कंपनी में से अपना कंट्रोल कैसे जाने देगा। मान लो कल को अंबानी फैमिली जो है अपने इस 50% शेयर होल्डिंग को कम करके 49% कर दें तो उनका तो कंपनी के ऊपर से कंट्रोल चले जाएगा। कंपनी के अंदर कोई भी डिसीजन लेना होता है तो उसके लिए 50% प्लस वोटिंग पावर आपके पास होनी चाहिए। देखो किसी भी कंपनी के अंदर वन शेयर वन वोट का रूल होता है, यानी एक शेयर आपका एक वोट के बराबर होता है। तो जिसके पास जितने शेयर होंगे उसके पास उतना वोटिंग राइट होगा। अगर किसी के पास 10 शेयर हैं तो उसका वोट 10 वोट के बराबर होगा। अगर किसी के पास 100 शेयर हैं तो उसका वोट 100 वोट के बराबर होगा।
इस वोटिंग राइट का इस्तेमाल करा जाता है कंपनी के डिसीजन लेने के समय पर। जब भी कंपनी को कोई प्रपोजल पास करवाना होता है तो उस केस में जो है कंपनी एक मीटिंग ऑर्गेनाइज करवाती है जिसको बोलते हैं हम एनुअल जनरल मीटिंग। उस मीटिंग के अंदर कंपनी के सारे शेयर होल्डर्स को बुलाया जाता है। शेयर होल्डर्स कौन होते हैं? जिनके पास कंपनी के शेयर्स होते हैं। यहाँ पर देखो रिलायंस इंडस्ट्रीज के 50.39% शेयर जो है वो अंबानी फैमिली के पास है, जबकि जो बचे हुए शेयर्स हैं रिमेनिंग 49.61% शेयर जो है वो पब्लिक के पास है। आप कहीं पर भी चले जाओ, इंडिया के क्या वर्ल्ड के किसी भी कोने में चले जाओ, आपको ऐसे बहुत सारे लोग मिल जाएंगे जो बोलेंगे कि हमारे पास रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर हैं। तो उनके पास शेयर कहाँ से आए? उनके पास शेयर आते हैं शेयर मार्केट से, जिसको हम स्टॉक मार्केट बोलते हैं। उसके बारे में भी अभी बात करेंगे थोड़ी देर में। पहले आप यहाँ पर ये समझो कि जो रिलायंस इंडस्ट्रीज के 49.61% शेयर हैं वो है हमारे पब्लिक के पास, और पब्लिक जो है इस कंपनी के अंदर 49.61% की शेयर होल्डिंग रखती है। यानी पब्लिक जो है इस कंपनी की मालिक है, लेकिन कितने परसेंट शेयर्स की मालिक है? 49.61% शेयर्स की मालिक है। जिसने जितना पैसा लगाया उसको उतनी ओनरशिप मिलेगी। सबसे ज्यादा ओनरशिप किसके पास है? अंबानी फैमिली के पास है। और कोई भी प्रपोजल पास कराने के लिए, कोई भी डिसीजन लेने के लिए 50% प्लस वोटिंग पावर काफी होती है। कंपनी का हर एक शेयर खरीदने पर आपको कंपनी के अंदर वोटिंग का राइट मिलता है। जब भी कोई डिसीजन पास करवाना होता है, कोई प्रपोजल पास करवाना होता है, तो कंपनी जो है एक मीटिंग ऑर्गेनाइज करवाती है जिसको हम बोलते हैं एनुअल जनरल मीटिंग, एजीएम। इस मीटिंग के लिए कंपनी के सभी शेयर होल्डर को इन्विटेशन आता है, लेकिन आखिर में प्रपोजल पास होगा या नहीं होगा वो कौन डिसाइड करेगा? तो वो डिसाइड करेगा वो पर्सन जिसके पास कंपनी की सबसे ज्यादा ओनरशिप होगी। और यहाँ पर फाइनली डिसीजन लेने का राइट किसके पास आ जाता है? अंबानी फैमिली के पास, जिसके पास कंपनी के सबसे ज्यादा शेयर्स हैं। तो आप इनको कंपनी का प्रमोटर्स भी बोल सकते हो, क्योंकि इन्होंने कंपनी को शुरू करा और शुरू करने के साथ ही मोर देन 50% शेयर्स अपने पास रख लिए। जिसके पास जितना ज्यादा शेयर उसके पास उतना ज्यादा कंपनी का कंट्रोल। तो समझ में आ रही है आपको बात? शेयर्स का कॉन्सेप्ट क्या होता है? शेयर्स का मतलब होता है डिवीजन ऑफ ओनरशिप। यहाँ पर रिलायंस इंडस्ट्रीज की ओनरशिप डिवाइड हो रखी है। मान लो ये एक पर्सन है सोहन, इसने रिलायंस इंडस्ट्रीज के 50 शेयर खरीदे, तो इसका मतलब है कि ये इस कंपनी के अंदर 50 शेयर्स का ओनर है। 50 शेयर्स तो इतनी बड़ी कंपनी के लिए बहुत छोटी बात है, इस कंपनी के करोड़ों में शेयर्स हैं, तो 50 शेयर्स का मतलब हो गया कि ये इस कंपनी का एक बहुत ही छोटा सा मालिक है। लेकिन मालिक तो है, शेयर होल्डर तो है, अब भले ही वो नाम का हो लेकिन है तो सही। तो ये सोहन कहलाएगा कंपनी का शेयर होल्डर, या आप बोल सकते हो कंपनी का मेंबर। अगर आपके पास कंपनी के 10 शेयर भी हैं तो भी आप कंपनी के शेयर होल्डर ही कहलाओगे। अगर आपके पास कंपनी के लाखों में शेयर्स हैं तो भी आप कंपनी के शेयर होल्डर ही कहलाओगे। बस डिफरेंस ये होगा कि जिसने कंपनी के अंदर जितना पैसा लगाया उसको कंपनी की उतनी ओनरशिप मिलेगी। तो समझ में आ गई बात? अभी अगर फिर भी किसी को डाउट रह गया तो कोई दिक्कत नहीं है, आगे हम और एग्जांपल लेंगे तो वहां पर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। अभी फिलहाल के लिए आप रुकना मत, अटकना मत कहीं पर भी, आगे बढ़ते चलो, आगे जाके आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी। अब देखो ये भी समझ लो कि आखिर पब्लिक जो है किसी कंपनी को पैसा क्यों देती है, किसी कंपनी में पैसा क्यों इन्वेस्ट करती है। तो देखो इसके दो रीजन होते हैं। पहला रीजन ये है कि मान लो आपने रिलायंस इंडस्ट्रीज के 50 शेयर खरीदे, तो जैसे जैसे शेयर का प्राइस बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपकी इन्वेस्टमेंट भी बढ़ती जाएगी।
यहाँ पर हम ये देख रहे थे आज रिलायंस के शेयर का प्राइस है सत्ताईस सौ तिरपन रुपए बीस पैसे। कल को ये मान लो शेयर का प्राइस अट्ठाईस सौ रुपए हो जाए तो यहाँ पर सोहन जो है अपने इन पचास शेयर्स को बेच देगा और प्रॉफिट कमा लेगा। मान लो थोड़े टाइम बाद ये प्राइस तीन हजार हो जाए तो सोहन को और भी अच्छा प्राइस मिल सकता है। तो शेयर्स का हिसाब किताब सेम प्रॉपर्टी की तरह होता है। जैसे प्रॉपर्टी में आपने एक बार इन्वेस्टमेंट कर दी और फिर फ्यूचर में उसका प्राइस बढ़ता जा रहा है और जब आप प्रॉपर्टी बेचोगे तो उस टाइम पर आपको प्रॉफिट हो जाएगा। तो वैसा ही हिसाब किताब हो गया यहाँ पर शेयर्स का। एक तो ये रीजन होगा कि आपके शेयर्स की वैल्यू बढ़ती जाती है तो उसके हिसाब से आपकी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू भी बढ़ती जाती है। वहीं अगर मैं दूसरे रीजन की बात करूं तो सेकंड रीजन होता है यहाँ पर हमारा डिविडेंड। पब्लिक जो है जब कंपनी में पैसा लगाती है, मान लो ये एबीसी लिमिटेड एक कंपनी है, यहाँ पर कुछ लोगों ने कंपनी के अंदर पैसा लगाया तो कंपनी जो है इन पैसों से बिजनेस करेगी और फिर उस बिजनेस से होने वाले प्रॉफिट का एक हिस्सा कंपनी अपने शेयर होल्डर्स में बांटती है। जो प्रॉफिट का हिस्सा शेयर होल्डर्स को बांटा जाता है उस हिस्से को बोलते हैं हम डिविडेंड। डिविडेंड का मतलब हो गया प्रॉफिट का वो हिस्सा जो शेयर होल्डर्स को बांटा जा रहा है। अगर मान लो आपके पास एबीसी लिमिटेड के पचास शेयर्स है तो कंपनी कहती है कि हमने डिसाइड करा है कि एक शेयर के ऊपर हम बीस रुपए देंगे, तो अगर आपके पास पचास शेयर्स हैं तो आपको डिविडेंड के नाम पर हजार रुपए मिल जाएंगे। तो डिविडेंड कैसे बढ़ता है? कंपनी जो है प्रॉफिट होने पर अनाउंस कर देती है कि हम अपने प्रॉफिट का एक हिस्सा अपने शेयर होल्डर्स में बांटेंगे एज अ डिविडेंड, और एक शेयर के ऊपर हम इतना डिविडेंड देने वाले हैं। जिसने जितने शेयर खरीदे होंगे उसको उसके हिसाब से डिविडेंड मिल जाएगा। सपोज एक शेयर पे बीस रुपए हो सकता है, पचास रुपए हो सकता है, सौ रुपए हो सकता है, दो सौ हो सकता है, पांच सौ हो सकता है। तो वो तो कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है कि आखिर कंपनी कितनी बड़ी है, कितनी छोटी है, कंपनी को किस साल में कितना प्रॉफिट होगा, उसके हिसाब से डिविडेंड डिसाइड होता है। तो समझ में आ रही है आपको बात? तो ये आपको शेयर्स का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया और आखिर हम शेयर्स को क्यों खरीदते हैं वो भी आपको समझ में आ गया। तो अब चलते हैं वापस अपने उसी पॉइंट के ऊपर जिसको हम छोड़कर आए थे। तो यहाँ पर हम कंपनी के फीचर्स देख रहे थे कि आखिर कंपनी के क्या-क्या फीचर्स होते हैं। तो सबसे पहले मैंने बताया कि कंपनी के ओनर्स को हम मेंबर्स बोलते हैं या फिर शेयर होल्डर्स बोलते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया। तो अब यहाँ पर ई पॉइंट को देखो कि जो कंपनी है वो रजिस्टर्ड होती है अंडर द कंपनीज एक्ट 2013। तो अब ये क्या चीज है? तो यहाँ पर बात हो रही है कंपनीज एक्ट 2013 की। एक्ट का मतलब होता है रूल्स और रेगुलेशन। तो इंडिया के अंदर जो है जितनी भी कंपनीज काम कर रही है सभी कंपनीज को कंपनी के लिए बनाया गया एक लॉ जिसका नाम है कंपनीज एक्ट 2013, उसको फॉलो करना पड़ता है। कंपनीज एक्ट 2013 जब आप पढ़ते हो तो वहां पर हम कंपनीज के बारे में बहुत डिटेल में डिस्कशन करते हैं। अभी तो मैं यहाँ पर आपको कंपनीज के बारे में सिर्फ प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, जितना अकाउंटिंग के लिए हमें जरूरत है हम सिर्फ उतनी बात कर रहे हैं। तो कंपनीज एक्ट 2013 के अंदर कंपनी के लिए रूल्स और रेगुलेशन लिखे हुए हैं जो कि गवर्नमेंट ने बनाए हैं, और कंपनी को जो है उन रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो करना पड़ता है। अगर कोई भी कंपनी उन रूल्स और रेगुलेशंस को तोड़ती है, फॉलो नहीं करती, तो उस केस में उस कंपनी के ऊपर पेनल्टी भी लग सकती है और कई बार जो है कंपनी को बंद भी कर दिया जाता है। तो हर कंपनी को कंपनीज एक्ट 2013 को फॉलो करना मैंडेटरी है। यहाँ तक कि कंपनी जो है बनती ही कंपनीज एक्ट 2013 के हिसाब से है।
कंपनीज एक्ट के अंदर बता रखा है कि आपको कौन कौन से प्रोसीजर्स को फॉलो करना है, किस प्रोसेस को फॉलो करके आप एक कंपनी बना सकते हो। अभी कोई भी कंपनी कैसे बनती है उसके बारे में भी हम आगे थोड़ा बहुत डिस्कशन करेंगे। बाकी डिटेल डिस्कशन तो इसका कंपनी लॉ के अंदर ही होता है। तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि हर कंपनी को जो है अपने आप को कंपनीज एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड करवाना पड़ता है, यानी कंपनीज एक्ट के अंदर जो प्रोसेस दे रखा है उसको फॉलो करना पड़ता है और उसके हिसाब से कंपनी बनानी भी पड़ती है और कंपनी को चलाना भी पड़ता है। तो समझ में आ रही है आपको बात? तो आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि हर कंपनी को कंपनीज एक्ट 2013 को फॉलो करना पड़ता है। ये 2013 का मतलब है कि ये नया वाला कंपनीज एक्ट है जो 2013 में आया था। इससे पहले जो कंपनीज एक्ट था वो था हमारा कंपनीज एक्ट 1956, लेकिन वो बहुत पुराना हो गया था तो गवर्नमेंट ने उसको चेंज करा और नया वाला कंपनीज एक्ट आ गया कंपनीज एक्ट 2013। तो समझ में आ गई आपको बात? तो ये दो पॉइंट हमारे हो गए। अब अगर मैं तीसरे पॉइंट की बात करूं, पहला पॉइंट है हमारा आर्टिफिशियल पर्सन। कंपनी जो है हमारी एक आर्टिफिशियल पर्सन होती है। अब इसका क्या मतलब है तो इसको भी समझ लेते हैं। तो यहाँ पर देखो, ये हमारी एक कंपनी है जिसका नाम है एबीसी लिमिटेड, और ये है हमारे कंपनी के ओनर्स यानी कंपनी के मालिक जिन्होंने कंपनी के अंदर पैसा लगाया है। और यहाँ पर कंपनी के ओनर्स और कंपनी के बीच में लगा हुआ है एक पर्दा, एक कर्टेन लगा हुआ है जो कि कंपनी को और कंपनी के मालिकों को अलग-अलग करता है। कंपनीज एक्ट के अंदर साफ-साफ बोला हुआ है कि कंपनी जो है वो आगे रहती है, जबकि कंपनी के जो मालिक हैं वो कंपनी के पीछे एक पर्दे में रहते हैं। कंपनी के अंदर कोई भी काम होता है तो वो कंपनी के नाम से होता है। हम कभी भी ये नहीं कहते कि मुकेश अंबानी ने ये स्कीम लॉन्च कर दी या ये नया प्लान लॉन्च कर दिया। हम हमेशा ये बोलते हैं कि जियो ने ये नया वाला प्लान लॉन्च कर दिया। कभी भी हम कंपनी के मालिकों के बारे में बात नहीं करते। जब भी कोई नया प्लान आता है तो हम बोलते हैं एयरटेल ने ये नया वाला प्लान लॉन्च कर दिया या वीआई जो है नया वाला प्लान लेकर आ गया। कभी भी हम उनके ओनर्स का नाम नहीं लेते। गूगल भी हमारी एक कंपनी है, अगर गूगल कुछ करती है तो उस केस में हम बोलते हैं गूगल ने ये कर दिया, गूगल ने वो कर दिया। यानी हम जो हैं किसी भी सिचुएशन में जब भी कोई बात करनी होती है तो हम कहते हैं कि कंपनी ने ऐसा कर दिया, कंपनी ने वैसा कर दिया। तो हम ऐसी बात क्यों कहते हैं? कंपनी खुद कैसे सारे काम कर सकती है? कंपनी कोई इंसान थोड़ी ना है जो काम कर लेगी। तो आखिर ऐसा क्यों बोला जाता है? तो देखो, इस कंपनीज एक्ट ने कंपनी को एक पर्सन का स्टेटस दे रखा है। कंपनीज एक्ट बोलता है कि कंपनी जो है हमारे लिए एक आर्टिफिशियल पर्सन है। जिस तरीके से इंसान जो होते हैं, ह्यूमंस जो होते हैं, वो एक नेचुरल पर्सन होते हैं, उसी तरीके से कंपनी को भी एक पर्सन का स्टेटस दे रखा है जिसको बोलते हैं हम आर्टिफिशियल पर्सन। कंपनी जो है कंपनीज एक्ट से बनी है, यानी कंपनी जो है लॉ के द्वारा बनी गई है, इसीलिए वो नेचुरल पर्सन नहीं है, लेकिन वो एक आर्टिफिशियल पर्सन है। और यहाँ पर कंपनीज एक्ट ने कंपनी को आर्टिफिशियल पर्सन का स्टेटस दे रखा है और बोला हुआ है कि कंपनी जो है अपने नाम पर सभी काम कर सकती है। कंपनी जो है अपने नाम पर मार्केट के अंदर शेयर्स को ला सकती है, कंपनी जो है अपने नाम पर पब्लिक से पैसा ले सकती है, कंपनी जो है अपने नाम पर कोई भी कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है, यहाँ तक कि कंपनी जो है अपने नाम पर किसी के ऊपर केस भी कर सकती है। अगर कंपनी का किसी के साथ कोई कंफ्लिक्ट हो जाता है तो उस केस में कंपनी जो है अपने नाम से दूसरों के ऊपर केस करती है। उसी तरीके से अगर कंपनी ने कोई गलत काम करा है तो अगर आपको कंपनी के ऊपर केस करना है तो आप कंपनी के मालिकों के नाम पे केस नहीं करोगे, आप जो है कंपनी के ऊपर केस करोगे कंपनी के नाम से। अभी फिलहाल में एक बहुत पॉपुलर केस है गूगल वर्सेस सीसीआई का केस। गूगल हमारी एक कंपनी है जिसके ऊपर केस फाइल करा है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने। तो यहाँ पर कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया एक गवर्नमेंट अथॉरिटी है जिसने गूगल के ऊपर केस फाइल करा है, ना कि गूगल के मालिकों के ऊपर केस फाइल करा है। यहाँ तक कि उस कंपनी के ऊपर पेनल्टी भी लगी है तो वो भी गूगल के नाम से लगी है, क्योंकि कंपनी हमारी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, कंपनी को भी हम एक पर्सन ही मानते हैं। कंपनीज एक्ट ने कंपनी को पर्सन बोला हुआ है। और यहाँ पर ये जो कॉन्सेप्ट है हमारा पर्दे वाला, इस कॉन्सेप्ट ने क्या करा, इस कॉन्सेप्ट ने कंपनी को और कंपनी के मालिकों को अलग-अलग कर दिया। आगे दिखाई दे रही है कंपनी कि सारा काम कंपनी कर रही है, लेकिन एक्चुअल में काम कौन कर रहा है, पर्दे के पीछे बैठे हुए कंपनी के मालिक। अब ऑब्वियसली बात है, मालिक का मतलब मैं प्रमोटर्स की बात कर रहा हूँ, जिसके पास कंपनी की सबसे ज्यादा शेयर होल्डिंग है वही कंपनी को चलाएगा, वही कंपनी के अंदर सारे डिसीजंस लेगा। तो उन्हीं के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। तो कंपनी के और कंपनी के मालिकों के बीच में एक पर्दा लगा हुआ है, जो पर्दा कभी भी नहीं हटता, और इसीलिए यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट आ गया हमारा सेपरेट लीगल पर्सन का, या फिर इसको सेपरेट लीगल एंटिटी बोल सकते हो। हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि कंपनी जो है हमारे लिए एक सेपरेट लीगल पर्सन है। कंपनी जो है अपने नाम से सारे काम कर सकती है और कभी भी कंपनी और कंपनी के मालिकों के बीच में जो पर्दा है वो नहीं हटने वाला। सिर्फ कुछ केसेस हैं जहां पर ये पर्दा हट जाता है और वो केसेस कंपनीज एक्ट के अंदर बता रखे हैं। कई बार जो है कंपनी के नाम पर कंपनी के मालिक पीछे बैठ के कंपनी से फ्रॉड करवाते हैं, तो अगर किसी तरीके का फ्रॉड करा गया कंपनी के मालिकों के द्वारा तो फिर वहां पर ये पर्दा उड़ जाएगा और एक्चुअल पर्सन को देखा जाएगा कि आखिर कंपनी के पीछे बैठा हुआ कौन है जो कंपनी को चला रहा है और कंपनी के अंदर ये सारे फ्रॉड कर रहा है। तो कुछ केसेस कंपनीज एक्ट के अंदर बता रखे हैं जिन केसेस के अंदर ये पर्दा उठता है और कंपनी के पीछे बैठे हुए एक्चुअल पर्सन को देखा जाता है, लेकिन वो सिर्फ कुछ केसेस की बात है। बाकी जनरली अगर मैं बात करूं तो कंपनी एक अलग पर्सन है और कंपनी के ओनर्स अलग है और दोनों के बीच में एक पर्दा लगा हुआ है जिसका नाम होता है कॉर्पोरेट व्हील। यहाँ पर देखो कॉर्पोरेट का मतलब है कंपनी और व्हील का मतलब है पर्दा, या फिर आप कर्टेन बोल सकते हो। तो ये हमारा कॉर्पोरेट व्हील का कॉन्सेप्ट है। तो समझ में आ गई आपको बात। तो कंपनी भी हमारी एक पर्सन है, कंपनी का अपने आप में एक सेपरेट बैंक अकाउंट होता है। कंपनी का जो बैंक अकाउंट होता है वो कंपनी के नाम से होता है, कंपनी की अपनी खुद की स्टैंप होती है। तो कई सारी बातें होती है कंपनीज को लेकर जो कि हम कंपनीज एक्ट के अंदर पढ़ते हैं, या मैं कहूँ कंपनी लॉ के अंदर पढ़ते हैं। अभी अकाउंटिंग के लिए इतना काफी है, इतना आप समझ लो बहुत है। तो चलें आगे बढ़े। तो हम कंपनी के फीचर्स देख रहे थे, तो यहाँ पर हमने सी पॉइंट को देख लिया था, ई पॉइंट को देख लिया था, हम देख रहे थे ए पॉइंट को जो कि हमारा आर्टिफिशियल पर्सन। तो कंपनी जो है एक आर्टिफिशियल पर्सन होती है, ये आपको समझ में आ गया। और साथ के साथ कंपनी जो है एक सेपरेट लीगल पर्सन भी होती है, या आप इसको सेपरेट लीगल एंटिटी भी बोल सकते हो। तो ये दो पॉइंट आपके क्लियर हो गए। अब रह गया हमारा लास्ट एक डी पॉइंट, जिसके अंदर क्या बोला है, कंपनी can sue और be sued in its own name, यानी कंपनी जो है किसी के ऊपर अपने नाम से केस कर भी सकती है और कोई भी पर्सन जो है कंपनी के ऊपर कंपनी के नाम से ही केस कर भी सकता है। तो ये तो हमने देख ही लिया था, तो समझ में आ गई आपको बात। तो ये कंपनी के फीचर्स क्लियर हो गए। तो अब बात करते हैं लाइबिलिटी के बारे में। तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि सोल प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप के केस में इनके ओनर्स की लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है। यहाँ पर हम ओनर्स की लाइबिलिटी की बात कर रहे हैं। अब इसका क्या मतलब है, तो यहाँ पर देखो, ये सोल प्रोप्राइटरशिप का बिजनेस है जिसका ये एक अकेला ओनर है। तो मान लो ये बैंक से लोन लेता है, कितने का लोन लिया इसने? इसने लिया 50 लाख का लोन। तो यहाँ पर 50 लाख का लोन इसने लिया अपने बिजनेस को चलाने के लिए। वो पैसा इसने अपने बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट करा, तो इसने अपनी दुकान को चलाया, बहुत मेहनत से काम किया, लेकिन उसके बावजूद इसको लॉस हो गया। तो अब इसने जो पैसा इन्वेस्ट करा था उस पैसे का तो नुकसान हो गया, वो पैसा तो लॉस में चला गया। तो अब जब बैंक वाले इससे पैसा मांगने आए तो इसने बोल दिया कि मैंने 50 लाख का लोन लिया था, लेकिन अभी मेरे पास अपना सारा बिजनेस बेचने के बावजूद सिर्फ 40 लाख रुपए इकट्ठा हुआ है, इससे ज्यादा पैसा मेरे पास नहीं है, तो मैं तुम्हें सिर्फ 40 लाख ही दे सकता हूँ, इससे ज्यादा मैं पे नहीं कर सकता। तो क्या बैंक वाले 40 लाख पे मान जाएंगे? तो बिल्कुल नहीं। बैंक वाले कहेंगे कि तुम्हारी दुकान बिक गई, तुम्हारा सारा बिजनेस बिक गया, लेकिन अभी भी तुम्हारी पर्सनल प्रॉपर्टी तो बची हुई है ना, तो ये जो 10 लाख रुपए हैं ये हम तुम्हारी पर्सनल प्रॉपर्टी में से रिकवर करेंगे, हम तुम्हारा घर बेच देंगे या तुम्हारे पर्सनल बैंक अकाउंट से पैसा निकाल लेंगे, लेकिन किसी भी तरीके से हम अपने इस बचे हुए 10 लाख की रिकवरी करके रहेंगे। तो इसी को बोलते हैं सोल प्रोप्राइटरशिप के अंदर ओनर की अनलिमिटेड लायबिलिटी। ओनर से तब तक पैसा रिकवर करा जाएगा जब तक उसकी सारी प्रॉपर्टी बिक ना जाए। यहाँ पर ओनर ये कह के बच नहीं सकता कि मेरे बिजनेस के अंदर लॉस हो गया, पैसा मैंने बिजनेस के लिए लिया था तो बिजनेस का नुकसान हो गया तो अब मैं पैसा नहीं चुका सकता। इस तरीके की कोई बात ओनर नहीं बोल सकता। तो यहाँ पर ओनर की अनलिमिटेड लायबिलिटी है, जब तक वो लायबिलिटी पे नहीं करेगा तब तक उससे रिकवरी होती रहेगी। तो समझ में आ गई बात, अनलिमिटेड लायबिलिटी का मतलब क्लियर हो गया। अब यही अनलिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप के केस में भी होती है। यहाँ पर हमारे पास एक ओनर था, जबकि पार्टनरशिप के अंदर हमारे पास दो या दो से ज्यादा ओनर हो जाते हैं। हमारे इस एग्जांपल के अंदर हमारे पास तीन ओनर है, तीन मालिक है, तो ये तीनों पार्टनर्स ने मिलकर बैंक से लोन लिया और फिर वही बात आ जाती है, अगर इनके बिजनेस के अंदर लॉस हो जाए तो उस केस में बैंक जो है इनसे पैसा रिकवर करके रहेगा, फिर चाहे उसके लिए इनका घर क्यों ना बेचना पड़ जाए, इनकी पर्सनल प्रॉपर्टी क्यों ना बेचनी पड़ जाए, लेकिन इनसे रिकवरी तो होगी होगी, क्योंकि इनकी लायबिलिटी अनलिमिटेड है। तो पार्टनरशिप हो चाहे सोल प्रोप्राइटरशिप हो, दोनों के अंदर ओनर्स की लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। जबकि वहीं अगर मैं बात करूं कंपनी की, तो कंपनी के केस में ओनर्स की लायबिलिटी लिमिटेड होती है। अब इसका क्या मतलब है, तो यहाँ पर हमारे इसी एग्जांपल को देखो, यहाँ पर हमारा ये सोहन है जिसने रिलायंस के 50 शेयर खरीदे हैं। तो भले ही इसने 50 शेयर खरीदे हैं, लेकिन ये तब भी कहलाएगा तो कंपनी का शेयर होल्डर, और कंपनी का शेयर होल्डर का मतलब है कि कंपनी का ओनर। कंपनी का ओनर तो है ना, भले ही एक छोटे से हिस्से का ओनर है, लेकिन ओनर तो है। तो इसने कंपनी के 50 शेयर खरीदे हैं, तो इसका मतलब है कि इसकी लायबिलिटी कितनी बनती है, इसकी लायबिलिटी सिर्फ 50 शेयर की बनती है। अगर मान लो ये आज रिलायंस के 50 शेयर खरीदता है तो एक शेयर का प्राइस कितना चल रहा है आज, सत्ताईस सौ तिरपन रुपए बीस पैसे। तो इसको रिलायंस कंपनी को टोटल कितना पैसा देना पड़ेगा, टोटल इसको देना पड़ेगा एक लाख सैंतीस हजार छह सौ साठ रुपए। ये इसके 50 शेयर्स का टोटल प्राइस है। तो यहाँ पर सोहन ने 50 शेयर खरीदे तो 50 शेयर का जितना प्राइस बनेगा वो सोहन इस कंपनी को पे करेगा, और सिर्फ इतना ही पे करेगा, इससे ज्यादा पे नहीं करेगा। अब यहाँ पर अगर मैं कह दूं रिलायंस ने जो है एक लोन ले रखा है 500 करोड़ का, तो लोन किसने लिया है, कंपनी ने अपने नाम से लिया है, और कंपनी अलग है और कंपनी के मेंबर्स अलग है। अभी हमने देखा कंपनी के ओनर्स अलग है और कंपनी अलग है। तो यहाँ पर क्या बैंक वाला सोहन के पास आके बोल सकता है कि कंपनी ने 500 करोड़ का लोन लिया है और क्योंकि तुम्हारे पास कंपनी के शेयर हैं तो तुम भी कंपनी के मालिक हो, तो उस 500 करोड़ में से तुम्हारा जितना हिस्सा बनता है वो तुम पे करो।
तो क्या कंपनी के केस में बैंक वाले कंपनी के शेयर होल्डर्स के पास आ सकते हैं? तो बिल्कुल नहीं आ सकते। सोहन ने सिर्फ 50 शेयर खरीदे हैं कंपनी में, तो यहाँ पर सोहन की लाइबिलिटी कंपनी को लेकर सिर्फ 50 शेयर की ही है। यहाँ पर सोहन की लिमिटेड लाइबिलिटी है, सोहन की लाइबिलिटी लिमिटेड है सिर्फ 50 शेयर तक। सोहन जो है एक बार कंपनी को इन 50 शेयर्स के पैसे दे देगा, उसके बाद कंपनी में जो मर्जी होता हो उससे सोहन को कोई मतलब नहीं है। सोहन की लाइबिलिटी बस इतनी ही लिमिटेड थी। अब कल को बैंक वाला सोहन के पास नहीं आएगा, बैंक वाला जो है कंपनी के मेंबर्स के पास नहीं आएगा। उसी तरीके से अगर मैं इसको बड़े लेवल पे बात करूं तो अंबानी फैमिली के पास कंपनी की 50% प्लस शेयर होल्डिंग है, तो ये कंपनी के प्रमोटर्स भी हैं। तो जब भी हम कंपनी के प्रमोटर्स की बात करते हैं ना, तो वहां पर थोड़े से रूल चेंज हो जाते हैं, लेकिन फिर भी ये कंपनी के प्रमोटर्स हैं और साथ के साथ कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं। तो भले ही कंपनी इनकी क्यों ना हो, भले ही ये कंपनी के अंदर सबसे ज्यादा शेयर होल्डिंग क्यों ना होल्ड करते हो, लेकिन उसके बावजूद कंपनी अलग है और कंपनी के मेंबर्स अलग हैं, कंपनी के शेयर होल्डर्स अलग हैं। कल को बैंक वाला इनके पास भी नहीं आ सकता। कंपनी के शेयर होल्डर्स यहाँ पर बैंक को, क्रेडिटर्स को बोल सकते हैं कि तुमने पैसा कंपनी को दिया था, कंपनी अपने आप में एक सेपरेट पर्सन है, आर्टिफिशियल पर्सन है, तो जब तुमने पैसा कंपनी को दिया था तो उस पैसे की रिकवरी भी तुम कंपनी से ही करो। जब तक कंपनी के अंदर फायदा हो रहा है तब तक बैंक वाले को पैसा मिल जाएगा, लेकिन जिस दिन कंपनी का लॉस हो गया, कंपनी का नुकसान हो गया, उस दिन जिसका पैसा डूबता है डूबे। कंपनी के क्रेडिटर्स कभी भी कंपनी के ओनर्स के पास उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी में से पैसा मांगने नहीं जा सकते। तो कंपनी के अंदर सबसे बड़ा बेनिफिट हो जाता है यहाँ पर शेयर होल्डर्स को, कंपनी के ओनर्स को, जो कि है हमारा लिमिटेड लाइबिलिटी का बेनिफिट। तो समझ में आ रही है आपको बात, क्लियर हो गया लिमिटेड लाइबिलिटी का कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पर हमने कंपनी के फीचर्स देख लिए और ये भी देख लिया कि कंपनी के जो ओनर्स होते हैं उनकी लाइबिलिटी लिमिटेड होती है। तो समझ में आ गई यहाँ तक बात। तो आप देखते हैं टाइप्स ऑफ कंपनीज, कि आखिर कंपनी कितने टाइप्स की होती है। तो देखो कंपनी जो है बहुत सारे टाइप्स की होती है। कंपनीज एक्ट के अंदर कंपनी बहुत सारे टाइप्स में डिवाइड कर रखी है, लेकिन अगर हम अकाउंटिंग की बात करें तो यहाँ पर हमें सिर्फ दो टाइप्स की कंपनी पढ़नी है। एक होती है हमारी पब्लिक कंपनी और दूसरी होती है हमारी प्राइवेट कंपनी। आप ऐसे समझ सकते हो, प्राइवेट कंपनी का मतलब हो गया छोटी कंपनी और पब्लिक कंपनी का मतलब हो गया बड़ी कंपनी।